हाँ तो my dear students, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। और देखिए लास्ट वीडियो में हमने Bilinear Transformation के Invariant Points की डेफिनेशन पे हमने डिस्कस की थी, एक द्विरेखिक रूपांतरण के निश्चर बिंदु क्या होते हैं, इन सब बातों पर हमने काफ़ी विस्तार से डिस्कस की और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी हमने सोल्व की थी। और देखिए यहाँ पर इस एक्सरसाइज के सारे कंसेप्ट मैं आपको बता चुका हूँ। अब देखिए यहाँ पर केवल क्वेश्चंस हमें देखने हैं। तो देखिए इस वीडियो में हम यहाँ पर कुछ स्पेशल एग्जाम्पल देखेंगे, जिसमें देखिए पहला जो एग्जाम्पल है, पहला एग्जाम्पल किस तरह से है, प्रदर्शित कीजिए कि रूपांतरण W equal to Z plus three upon Z minus four वृत्त को सरल रेखा में प्रतिचित्रित करता है। तो देखिए यहाँ पर हमें क्या बताना है, हमें ये बताना है कि यह जो रूपांतरण है इस वृत्त को इस सरल रेखा में प्रतिचित्रित करता है। तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर शो करना है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है इस सर्कल को किसमें ट्रांसफॉर्म कर रहा है, इस स्ट्रेट लाइन में ट्रांसफॉर्म कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर इस ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत हम इस सर्कल का क्या लेंगे, इस सर्कल का हम ट्रांसफॉर्म निकालेंगे। तो इसका जो ट्रांसफॉर्मेशन होगा वो किस तरह से होना चाहिए, four U plus three equal to zero के इक्वल होना चाहिए, इस स्ट्रेट लाइन के इक्वल होना चाहिए। तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, अब हम इसे सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें दिया गया है, तो देखिए दिया गया ट्रांसफॉर्मेशन रूपांतरण क्या है, यहाँ पर दिया गया रूपांतरण है यहाँ पर W equal to Z plus three upon Z minus four. तो देखिए यहाँ पर ये ट्रांसफॉर्मेशन हमें दिया गया है। और अब देखिए हमें यहाँ पर क्या बताना है कि इस ट्रांसफॉर्मेशन के अंतर्गत ये जो वृत्त है, यह वृत्त किस में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, इस सरल रेखा में ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो देखिए सिंपल सी बात है, हम इस इक्वेशन को किस में बदल देंगे, देखिए u तथा v के पदों में बदल देंगे। तो देखिए u तथा v के पदों में हम कैसे बदलें, तो देखिए पहले तो हम इसे z के पदों में बदलेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो वृत्त हमें दे रखा है, जो वृत्त हमें दे रखा है वो क्या है, दिया गया वृत्त। तो देखिए गिवन सर्कल, सर्कल किस तरह से दिया गया है हमें, x square plus Y square minus four x equal to zero. अब देखिए इसका ट्रांसफॉर्मेशन ज्ञात करना है, तो देखिए यहाँ पर यह किसका रिलेशन है, देखिए W और Z के बीच में ये रिलेशन है। ट्रांसफॉर्मेशन होता क्या है, relation between W and Z। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन हमें दिया गया है W और Z के पदों में। अब देखिए इसको हम किस में बदलेंगे, U तथा V के पदों में बदल देंगे, लेकिन ये पहले किस में बदलेगा, यह Z के पदों में बदलेगा। तो देखिए इसको हम Z की टर्म में लिखेंगे, फिर इससे Z की वैल्यू W के पदों में निकाल कर हम यहाँ पर पुट कर देंगे। ठीक है, तो सिंपल सा कंसेप्ट है। इसको हम Z के पदों में कैसे लिखेंगे, देखिए x square plus y square क्या होता है, देखिए जेड जेड बार और माइनस फोर और एक्स क्या होता है, देखिए z plus z bar upon two. तो देखिए एक्स के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, z plus z bar upon two. और वैसे भी देखिए आपको मैं बता चुका हूँ कि टू एक्स किसके इक्वल होता है, देखिए टू एक्स होता है यहाँ पर जेड प्लस जेड बार के इक्वल, क्योंकि देखिए जेड क्या होता है एक्स प्लस आयोटा वाई और जेड बार क्या होता है एक्स माइनस आयोटा वाई, दोनों को आप ऐड कीजिए तो देखिए ये कैंसिल कितना मिलेगा हमें टू एक्स। तो देखिए two x z plus z bar के इक्वल होता है, तो फिर एक्स किसके इक्वल होगा, z plus z bar by two. तो देखिए तो एक सिंपल सा कंसेप्ट था, बेसिक कंसेप्ट था। अब देखिए यहाँ पर इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और देखिए इसको अगर हम सोल्व करें तो हमें क्या मिलेगा, z z bar minus two z plus z bar equal to zero. तो देखिए दिया गया जो सर्कल है आ, हमने उसको जेड के पदों में लिख लिया है इस तरह से, तो ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। चलो इसको बोल देते हैं हम नंबर वन और ये हो जाएगी नंबर टू। क्लियर। अब देखिए हमें इसका ट्रांसफॉर्मेशन ज्ञात करना है और देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये जो सर्कल है ये सर्कल किस में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, straight line four u plus three equal to zero में। तो देखिए इसको हमें किस रूप में बदलना है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन हमें किस तरह से लाना है, four u plus three equal to zero जो हमें दे रखी है, ये लाइन हमें दी गई है। तो देखिए इसको हमें इस तरह से लाना है, देखिए इसको हमें इस रूप में बदलना है। अब देखिए इसको हम फोर यू प्लस थ्री के पदों में किस तरह से लाएं, क्योंकि देखिए जब हम जेड प्लेन में कोई डायग्राम देखते हैं तो उसका इक्वेशन देखिए जेड की टर्म्स में होता है और यहाँ पर देखिए हमें डब्ल्यू प्लेन में इसका ट्रांसफॉर्मेशन देखना है, तो इसको हमें किस में बदलना होगा, हमें यू तथा वी के पदों में बदलना होगा। और देखिए जेड को यू तथा वी के पदों में हम किस तरह से बदलेंगे, इस दिए गए ट्रांसफॉर्मेशन की हेल्प से आसानी से हम बदल सकते हैं। तो देखिए इस इक्वेशन फर्स्ट से ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें दे रखा है इससे हम जेड की वैल्यू को फाइंड करेंगे और जेड की वैल्यू कहाँ पुट कर देंगे, इक्वेशन नंबर सेकंड में। तो ये सेकंड इक्वेशन किस में बदल जाएगी, यू तथा वी के पदों में बदल जाएगी और जिसे सोल्व करने पर हमें क्या मिल जाएगा, four u plus three equal to zero हमें मिल जाएगा। तो देखिए इक्वेशन फर्स्ट से।
तो देखिए पहली जो इक्वेशन है इसको हम सोल्व कर लेते हैं। W into Z minus four, cross multiply यहाँ पर हम कर रहे हैं, प्लस थ्री। अब देखिए इससे हमें z की वैल्यू निकालनी है, तो देखिए z की वैल्यू हम किस तरह से निकालें, W Z minus four W equal to Z plus three. Z हम कॉमन ले रहे हैं तो यहाँ से देखिए W और इधर minus two, four W plus three. तो देखिए z की जो वैल्यू है वो हमें क्या मिलेगी, four W plus three upon W minus two, this is number third. अब देखिए इस थ्री को हम सेकंड में यूज करेंगे। देखिए यहाँ z और w का जो रिलेशन होता है वो ट्रांसफॉर्मेशन होता है। Z के पदों को हम w के पदों में और w के पदों को हम z के पदों में आसानी से हम इस ट्रांसफॉर्मेशन की हेल्प से बदल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर इस तीन का यूज हम किस में करेंगे, सेकंड में। तो देखिए हमें क्या मिलेगा यहाँ पर, z z बार और z की वैल्यू ये रही। तो देखिए यहाँ पर four W plus three upon W minus two, ये z है और इसका जो हम कॉन्जुगेट लेंगे z z बार। तो देखिए यहाँ पर किस तरह से मिलेगा हमें, इस तरह से। तो ये z की वैल्यू है और ये z बार है। और देखिए यहाँ पर क्या है, माइनस टू और z प्लस z बार। तो देखिए z क्या है यहाँ पर, four W plus three upon W minus two, ये है z और ये हो गया z बार। और देखिए यहाँ पर राइट साइड में कितना है, ज़ीरो है। तो देखिए यहाँ पर इस ये जो सर्कल है इक्वेशन नंबर सेकंड में, ये इस सर्कल का हमने ट्रांसफॉर्मेशन हमने ज्ञात कर लिया। इसका जो ट्रांसफॉर्म है वो इस तरह से है और ये किसके बराबर दिखाना है, दिस इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर किसके इक्वल है, ये four U plus three equal to zero, इसके इक्वल आना चाहिए यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर हम इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पर ईजिली ये इस रूप में बदल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इसको हम सोल्व कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एलसीएम लेंगे और देखिए जो एलसीएम लेंगे उसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए w माइनस टू और w bar minus two, LCM से अच्छा है कि हम इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखिए एलसीएम लेके, तो देखिए यहाँ पर क्या मिलेगा, फर्स्ट टर्म से मिलेगा हमें four W plus three.
Four W bar plus three minus two. यहाँ पर देखिए हम एलसीएम ले रहे हैं, तो एलसीएम अगर हम लें तो देखिए किस तरह की टर्म हमें मिलेगी, four W plus three W bar minus two plus four W bar plus three, हम एलसीएम ले रहे हैं यहाँ पर, और डब्ल्यू माइनस टू। और देखिए जो भी एलसीएम हमने लिया है क्रॉस मल्टीप्लाई से वो जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो देखिए इस तरह की कंडीशन मिली है और इसको हमें बताना है कि ये किसके इक्वल है, four U plus three equal to zero के इक्वल है। और वैसे भी डब्ल्यू होता क्या है, यू प्लस आयोटा वी होता है। हम इसको सोल्व कर लेते हैं, लास्ट में डब्ल्यू के स्थान पर हम क्या लिख देंगे, यू प्लस आयोटा वी। तो देखिए पहले तो हम इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ पर अगर हम इसको देखिए मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा, देखिए sixteen W W bar plus twelve W plus twelve W bar और प्लस नाइन। यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ क्या मिलेगा देखिए four W W bar minus eight W plus three W bar और यहाँ हो जाएगा देखिए माइनस का सिक्स। और देखिए इनसे भी हम क्या प्राप्त करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो यहाँ मिलेगा हमें four W W bar minus eight W bar plus three W minus six equal to zero. तो देखिए यहाँ पर सिंपल हमने मल्टीप्लाई किया है। अब देखिए इसको भी हम आगे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए sixteen W W bar plus twelve अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा, W plus W bar plus nine. और देखिए इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए एट डब्ल्यू डब्ल्यू बार और यहाँ हो जाएगा देखिए प्लस सिक्सटीन डब्ल्यू और माइनस सिक्स डब्ल्यू बार। और देखिए यहाँ क्या मिलेगा, माइनस माइनस प्लस और यहाँ हो जाएगा प्लस का ट्वेल्व और यहाँ पर देखिए माइनस टू से इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो minus eight W W bar और यहाँ पर देखिए प्लस सिक्सटीन डब्ल्यू बार। तो देखिए सिंपल हम माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये लीजिए माइनस टू से हमने मल्टीप्लाई कर दिया है। अब देखिए इसको यदि हम आगे सोल्व करें तो देखिए डब्ल्यू डब्ल्यू बार वाली टर्म्स यहाँ पर कैंसिल हो रही है, ठीक है, sixteen W W bar plus का है और ये दोनों मिलकर माइनस का सिक्सटीन डब्ल्यू डब्ल्यू बार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो भी रिमेनिंग टर्म्स हैं उसको हम सोल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ट्वेल्व डब्ल्यू plus twelve W bar और यहाँ पर देखिए plus sixteen W minus six W bar और यहाँ पर देखिए plus sixteen W bar minus six W. तो देखिए डब्ल्यू और डब्ल्यू बार वाली टर्म्स यहाँ पर बची है, वो मैंने लिख दी है। और देखिए जो भी कांस्टेंट टर्म है यहाँ पर, रियल कांस्टेंट एक तो प्लस का नाइन है और यहाँ पर प्लस का ट्वेल्व है। तो देखिए यहाँ पर ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर और प्लस नाइन, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर plus thirty three equal to zero. अब देखिए इसको हमें four U plus three equal to zero के बराबर लाकर दिखाना है। तो देखिए यहाँ पर हम कैलकुलेशन करते हैं, रिजल्ट आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम पहले डब्ल्यू वाली टर्म्स को अगर हम देखें तो देखिए डब्ल्यू वाली टर्म्स एक ये रही और एक ये है और एक ये है, तीनों को यदि हम सोल्व करें तो देखिए ट्वेल्व और सिक्सटीन कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट और twenty eight minus six W, तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी टू डब्ल्यू हमें मिलेगा। और अब देखिए इसके बाद हम बात करते हैं डब्ल्यू बार वाली टर्म्स। तो देखिए डब्ल्यू बार वाली टर्म्स ये रही और इन तीनों टर्म को अगर हम देखें तो देखिए तीनों टर्म्स में यहाँ पर देखिए ट्वेल्व और यहाँ पर सिक्सटीन, तो सिक्सटीन ट्वेल्व ट्वेंटी एट और यहाँ भी देखिए माइनस का, यहाँ भी प्लस का क्या बचेगा देखिए ट्वेंटी टू डब्ल्यू बार हमें मिलेगा। क्लियर, कांस्टेंट टर्म कितनी है थर्टी थ्री। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर सिंपल सी कैलकुलेशन है, इसे हमने सिंप्लीफाई किया तो इस तरह का रिजल्ट हमें मिला है। और यहाँ पर देखिए हम ट्वेंटी टू कॉमन ले लेते हैं तो देखिए डब्ल्यू प्लस डब्ल्यू बार, और देखिए इसको हम इलेवन से डिवाइड भी कर देते हैं तो टू टाइम, और देखिए डब्ल्यू क्या होता है यू प्लस आयोटा वी, और डब्ल्यू बार क्या होता है यू माइनस आयोटा वी, और प्लस इलेवन से डिवाइड किया यहाँ कितना मिलेगा थ्री। और इसको हम आगे कैलकुलेट करते हैं, आप देख सकते हैं आयोटा वी आयोटा वी आसानी से कैंसिल, और two U plus three equal to zero. Final result हमें क्या मिला है four U plus three equal to zero. और देखिए यही हमें यहाँ पर प्रूफ करना था। ये जो वृत्त हमें दे रखा है, ये सर्कल हमें दिया गया है, इस सर्कल का जो ट्रांसफॉर्मेशन है किस रूप में दिखाना है, देखिए four U plus three equal to zero के रूप में हमें बताना था। तो देखिए यहाँ पर इसका ट्रांसफॉर्मेशन ज्ञात करने के लिए इसको हम यू तथा वी के पदों में बदलेंगे, क्योंकि देखिए जो भी ट्रांसफॉर्मेशन देखते हैं वो डब्ल्यू प्लेन में देखते हैं, और डब्ल्यू प्लेन में जो भी कोई कर्व होता है वो यू और वी की टर्म्स में होता है। तो इसको देखिए यू और वी की टर्म्स में हम बदलेंगे किसकी हेल्प से, इस ट्रांसफॉर्मेशन की हेल्प से।
तो यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें दे रखा है w equal to z plus three upon z minus four, हम क्या करेंगे, इससे z की वैल्यू w के पदों में हम फाइंड करेंगे। तो देखिए z की वैल्यू तो हम यहाँ आसानी से w के पदों में फाइंड कर सकते हैं, लेकिन पहले इस सर्कल को हमें किस में बदलना होगा, z के पदों में बदलना होगा। तो देखिए इस सर्कल को हमने ये z के पदों में बदल दिया था और फिर इस ट्रांसफॉर्मेशन को सोल्व किया, z की वैल्यू हमें मिली और यह जो z की वैल्यू है हमने किस में पुट की, यहाँ पर इस सर्कल में हमने पुट की। तो देखिए ये सर्कल का जो इक्वेशन है किस में बदल गया है, w के पदों में। That is a transformation है किसका, इस सर्कल का। इस सर्कल का ट्रांसफॉर्मेशन हमने फाइंड कर लिया है और यह किस तरह से ट्रांसफॉर्म हो रहा है उसको हमने सोल्व किया। सोल्व करने पे हमें क्या मिला है, हमें मिला है four u plus three equal to zero और यही हमें प्रूफ करना था, which is given straight line, जो कि दी गई रेखा है, और यही हमें प्रूफ करना था, हैंस प्रूफ। देखिए यहाँ बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसका जो सेकंड एग्जाम्पल है उसको हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल सेकंड किस प्रकार से है, वह प्रतिबंध ज्ञात कीजिए जिससे रूपांतरण W equal A Z plus B upon C Z plus D W समतल में इकाई वृत्त को जेड समतल में एक सरल रेखा में रूपांतरित कर सके। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए हमें ऐसी कंडीशन फाइंड करना है कि यहाँ पर देखिए जेड प्लेन की जो स्ट्रेट लाइन है वह डब्ल्यू प्लेन में किस तरह से ट्रांसफॉर्म हो जाए, एक यूनिट सर्कल की फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हमें ऐसी कंडीशन फाइंड करना है कि स्ट्रेट लाइन किस में ट्रांसफॉर्म हो जाए, यूनिट सर्कल में ट्रांसफॉर्म हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले इस ट्रांसफॉर्मेशन को लेके चलेंगे। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न के अनुसार जो ट्रांसफॉर्मेशन है, रूपांतरण है, वो क्या है, दिया गया रूपांतरण। तो देखिए यहाँ पर जो रूपांतरण हमें दे रखा है वो क्या है, W equal A Z plus B upon C Z plus D. अब देखिए इसको थोड़ा सा हम नए रूप में लिख लेते हैं, नए तरीके से। तो देखिए यहाँ पर यदि हम ए और सी यदि हम कॉमन ले लें, देखिए न्यूमरेटर से ए कॉमन लिया जा रहा है और डिनोमिनेटर से हम सी कॉमन ले रहे हैं। तो देखिए हमें क्या मिलेगा, Z plus B upon A और Z plus D upon C. और देखिए इसको इस तरह से हम इसलिए लिखते हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए स्ट्रेट लाइन का ट्रांसफॉर्म हम किस रूप में देखेंगे, यहाँ पर हम यूनिट सर्कल के रूप में। और देखिए यहाँ पर ये जो इक्वेशन होता है z minus alpha upon z minus beta equal to k, तो देखिए ये एक वृत्त का समीकरण होता है, इक्वेशन ऑफ सर्कल होता है, कब, जब k is not equal to one. तो देखिए k not equal one है तो फिर यह एक सर्कल को रिप्रेजेंट करेगा और k इक्वल वन हो जाए तो यह एक स्ट्रेट लाइन को व्यक्त करेगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इसलिए हमने इसको इस तरह से लिखा है क्योंकि हम यहाँ पर आगे यही कंसेप्ट यूज करेंगे जो अभी मैंने आपको बताया है। तो देखिए ये ट्रांसफॉर्मेशन हमें दिया है। अब देखिए यहाँ पर हमें ऐसी कंडीशन फाइंड करनी है कि यहाँ पर जेड प्लेन की स्ट्रेट लाइन डब्ल्यू प्लेन के यूनिट सर्कल में ट्रांसफॉर्म हो जाए। तो देखिए यहाँ पर डब्ल्यू प्लेन का जो यूनिट सर्कल है, इकाई वृत्त है, वो किस तरह से होता है। देखिए we know that W plane में इकाई वृत्त mod of W equal one होता है। अब देखिए इसका जो ट्रांसफॉर्मेशन है जेड प्लेन में, इसका ट्रांसफॉर्म जेड प्लेन में स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में होगा। इसका अगर हम ट्रांसफॉर्मेशन लें तो देखिए ये डब्ल्यू प्लेन का डायग्राम है, डब्ल्यू प्लेन का इक्वेशन है, और इसको अगर हम जेड प्लेन में देखें तो देखिए जेड प्लेन में क्या होना चाहिए कि स्ट्रेट लाइन होना चाहिए, क्योंकि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पर देखिए डब्ल्यू प्लेन में इकाई वृत्त, जेड प्लेन में एक सरल रेखा है। डब्ल्यू प्लेन का जो यूनिट सर्कल है वह जेड प्लेन में क्या है, एक सरल रेखा है, स्ट्रेट लाइन है। तो यहाँ पर देखिए हमें तो mod of W equal one का ट्रांसफॉर्म हमें देखना है जेड प्लेन में। तो देखिए यहाँ पर इसको हम किस में बदल देंगे, इस डब्ल्यू वाली इक्वेशन को हम जेड वाली इक्वेशन में बदल देंगे। दैट इज हम जेड प्लेन का कर्व हम फाइंड करेंगे और वो कर्व क्या होगा, यहाँ पर स्ट्रेट लाइन होगा, और उसी के बेस पर यहाँ पर हम जो रिक्वायर्ड कंडीशन है वो हम फाइंड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अतः mod of W equal one का जेड प्लेन में ट्रांसफॉर्मेशन, तो देखिए इसका जो mod of W equal one का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा जेड प्लेन में वह किस तरह से होगा। देखिए mod of W equal one इसको आप जेड के पदों में बदल दीजिए, और जैसे आप जेड के पदों में बदलोगे तो जेड प्लेन की इक्वेशन आपको मिल जाएगी। तो देखिए इसको जेड के पदों में कैसे बदलें, देखिए डब्ल्यू की वैल्यू ये रही, यहाँ से इक्वेशन फर्स्ट से डब्ल्यू की वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, mod of W equal one. तो देखिए यहाँ पर हम मोड ले लेते हैं, मोड ए बाई सी, और देखिए जेड प्लस क्या है यहाँ पर बी अपॉन ए, और डिनोमिनेटर में है Z plus D upon C, mod of W equal one. तो देखिए mod of W equal one को हमने जेड की टर्म्स में हमने फाइंड कर लिया है, और यह क्या है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यह एक स्ट्रेट लाइन होगी, और उसी के आधार पर हम रिक्वायर्ड कंडीशन को फाइंड करेंगे। अब देखिए मोड प्रॉपर्टी हम अप्लाई करें, मोड ए अपॉन सी, और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, mod Z plus B upon A upon Z plus D upon C. तो देखिए सिंपल सी मॉड्यूलस फंक्शन की प्रॉपर्टी है जो हमने अप्लाई की है, और यहाँ पर देखिए Z plus B upon A और Z plus D upon C.
इसकी वैल्यू किसके इक्वल मिली है हमें, देखिए mod of c upon a के इक्वल। अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, तो हम क्या कहेंगे, यह समीकरण अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार यह सरल रेखा को व्यक्त करती है। तो देखिए अगर यह सरल रेखा है तो देखिए ये क्या होना चाहिए, इसकी वैल्यू वन होना चाहिए। और वन क्यों होना चाहिए, क्योंकि आपको मैं बता चुका हूं, अभी जस्ट मैंने कंसेप्ट बताया था, इस तरह से आप फिर समझ लें। Z minus alpha upon Z minus beta equal to k. इस इक्वेशन में यदि के की वैल्यू, यहाँ ध्यान से समझना आप, यदि के की वैल्यू नॉट इक्वल वन है तो यह इक्वेशन किसे रिप्रेजेंट करेगी, एक वृत्त के समीकरण को व्यक्त करेगी, सर्कल को रिप्रेजेंट करेगी। और देखिए के की वैल्यू यदि हम वन ले लेते हैं तो ये क्या बन जाएगी, एक स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा बन जाएगी। तो देखिए यहाँ पर यूनिट सर्कल का ट्रांसफॉर्मेशन क्या है, यूनिट सर्कल किसमें ट्रांसफॉर्म हो रहा है, जेड प्लेन में एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में। यहाँ पर आप देख सकते हैं unit circle in the W plane into straight line in the Z plane. तो यहाँ पर जो डब्ल्यू प्लेन का यूनिट सर्कल है वह जेड प्लेन में किस तरह से ट्रांसफॉर्म होगा, एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में। तो जैसे हम जेड डब्ल्यू प्लेन के यूनिट सर्कल का ट्रांसफॉर्मेशन हम निकालेंगे तो देखिए हमें इस तरह से यहाँ पर मिला है, ये डब्ल्यू प्लेन के यूनिट सर्कल का ट्रांसफॉर्मेशन है जेड प्लेन में, जो कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, एक स्ट्रेट लाइन है, सरल रेखा है। और यह सरल रेखा कब होगी, जब यहाँ पर ये जो के की वैल्यू है mod of c upon a equal to क्या हो जाए, वन। तो देखिए यहाँ पर mod of c equal to mod of a. तो देखिए यही रिक्वायर्ड कंडीशन है, यही प्रतिबंध है, यह ऐसा प्रतिबंध है जो डब्ल्यू प्लेन के यूनिट सर्कल को जेड प्लेन में एक स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में क्या करेगा, ट्रांसफॉर्म करेगा। ठीक है, इस कंडीशन के बेस पर ही ऐसा यहाँ पर होगा। तो देखिए विच इज रिक्वायर्ड कंडीशन, जो कि अभिष्ट प्रतिबंध है। तो देखिए यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देता हूँ, ये बात आपको ध्यान रखनी है। Mod of z minus alpha z minus beta equal to k वृत्त का समीकरण होगा और सरल रेखा का समीकरण होगा।
तो देखिए वृत्त का समीकरण कब होगा, जब k की value not equal to zero. ये देखिए एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है जो आपको ये ध्यान रखना है, और k इक्वल टू वन। तो देखिए यहाँ पर ये कंडीशन आपको ध्यान रखनी है, ये इक्वेशन एक सर्कल को रिप्रेजेंट करेगा जब k की वैल्यू ज़ीरो नहीं है, और यदि k की वैल्यू ज़ीरो क्या सॉरी यहाँ पर वन है, तो देखिए k की वैल्यू वन नहीं है तो फिर ये एक सर्कल को रिप्रेजेंट करेगा, और k की वैल्यू वन हो जाती है तो फिर ये किसे रिप्रेजेंट करेगा, एक स्ट्रेट लाइन को। ठीक है, तो एक स्टैंडर्ड कंसेप्ट है जो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देखिए ये ट्रांसफॉर्मेशन जो W प्लेन के यूनिट सर्कल का ट्रांसफॉर्मेशन है वो किस तरह से है, इस तरह से। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये क्या है, स्ट्रेट लाइन। और यह स्ट्रेट लाइन कब होगी, जब इस राइट साइड में ये जो k की वैल्यू अगर हम कंपेयर करें तो देखिए k की वैल्यू वन होने पर क्या हो जाती है, स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा। तो यहाँ पर देखिए mod of c upon a की वैल्यू क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो देखिए यही रिक्वायर्ड कंडीशन है। अब देखिए इसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे एग्जाम्पल नंबर थर्ड। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर थर्ड किस प्रकार से है, वह द्विरेखिक रूपांतरण ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं टू आयोटा और माइनस टू को क्रमशः बिंदुओं वन आयोटा और माइनस वन में प्रतिचित्रित करता है। तो देखिए बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है, find the bilinear transformation which maps the points two iota minus two into the points one iota and minus one respectively. तो देखिए यहाँ पर टू का जो ट्रांसफॉर्मेशन है, टू किस तरह से ट्रांसफॉर्म हो रहा है, वन में। आयोटा किस में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, आयोटा में। और देखिए माइनस टू किस में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, यहाँ पर माइनस वन में। तो देखिए यहाँ सिंपल सी बात है, यहाँ जेड प्लेन के तीन पॉइंट्स हमें दे रखे हैं और उनके करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स हमें डब्ल्यू प्लेन में यहाँ पर दिए गए हैं। तो तीन पॉइंट जेड प्लेन के हैं, उनके करस्पॉन्डिंग तीन पॉइंट्स हमें डब्ल्यू प्लेन के दिए गए हैं। और क्या फाइंड करना है, Bilinear transformation फाइंड करना है। तो देखिए इस तरह की कंडीशन जब दे दी जाती है और हम Bilinear transformation फाइंड करते हैं, तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है। और देखिए इस तरह से जब हम Bilinear transformation फाइंड करते हैं इस कंडीशन में, तो देखिए उसके लिए हम यहाँ पर Cross-Ratio वाला कंसेप्ट हम यूज करते हैं, और वो कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, cross ratio invariant under the bilinear transformation. तो देखिए एक द्विरेखिक रूपांतरण के अंतर्गत जो बिंदुओं का जो वज्रानुपात होता है वो निश्चल होता है, इनवेरिएंट होता है। तो देखिए ये कंसेप्ट हम पहले भी यूज कर चुके हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेते हैं जेड प्लेन के जो पॉइंट्स हैं, तो देखिए यहाँ पर आ, क्या दिए गए हैं हमें।
Z one equal, वैसे यहाँ पर मानने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ तो दिया गया है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न के अनुसार, तो देखिए यहाँ पर तो simple Z one Z two Z three already यहाँ दिए हैं, अगर नहीं दिए होते तो हम तीन बिंदुओं को Z one Z two Z three मान लेते, ठीक है। तो देखिए जेड वन कितना है टू, और जेड टू कितना है यहाँ पर आयोटा, और देखिए जेड थ्री कितना है माइनस टू। और देखिए अगर हम बात करें इनके करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स की, तो देखिए जेड वन का जो करस्पॉन्डिंग पॉइंट है, जेड वन के करस्पॉन्डिंग कौन है डब्ल्यू वन, और डब्ल्यू टू कितना दे रखा है आयोटा, और देखिए डब्ल्यू थ्री कितना है माइनस वन। अब देखिए यहाँ पर Bilinear Transformation, जब ऐसी कंडीशन दे दी जाए, और देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, ऐसे पॉइंट्स आपको दे दिए जाएं और Bilinear Transformation फाइंड करना हो तो आप कैसे फाइंड करोगे? Cross ratio are invariant under the bilinear transformation. एक द्विरेखिक रूपांतरण के अंतर्गत वज्रानुपात क्या होता है, निश्चल होता है, इनवेरिएंट होता है, यह कंसेप्ट हमें यूज करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम यही कंसेप्ट यूज करेंगे। वी नो दैट द्विरेखिक रूपांतरण के अंतर्गत बिंदुओं का वज्रानुपात क्या होता है, निश्चल होता है, इनवेरिएंट। अतः तो देखिए इनवेरिएंट और वज्रानुपात Cross-Ratio कितने पॉइंट्स का निकलता है, चार पॉइंट्स का निकलता है। और आपको मैंने बताया था चार पॉइंट्स का Cross-Ratio हम किस तरह से देखिए रिप्रेजेंट करते हैं। सबसे पहले तो हम वेरिएबल फॉर्म में लेंगे, क्योंकि जब Bilinear Transformation हम फाइंड करेंगे तो उसमें दो वेरिएबल होने चाहिए, जेड प्लेन का वेरिएबल जेड और डब्ल्यू प्लेन का वेरिएबल डब्ल्यू। तो देखिए यहाँ पर डब्ल्यू और उसके बाद लेंगे हम डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और ये डब्ल्यू थ्री। तो तीन पॉइंट तो हमें दे रखे हैं, चौथा पॉइंट हम क्या लेते हैं देखिए डब्ल्यू, और इधर करस्पॉन्डिंग पॉइंट हम लेंगे। देखिए डब्ल्यू के करस्पॉन्डिंग कौन होता है जेड प्लेन में जेड, और यहाँ पर देखिए डब्ल्यू वन के corresponding Z one, Z two, Z three ये हमें दिए गए हैं। तो देखिए ये इक्वल होता है, ये रेशो और ये रेशो यहाँ पर देखिए इक्वल आता है। यही Cross-Ratio की प्रॉपर्टी है जिसको हम यूज करते हैं। और इसको कब यूज करते हैं, जब इस तरह के पॉइंट्स हमें दिए जाते हैं और एक Bilinear Transformation हमें फाइंड करना होता है। तो देखिए यहाँ पर हम Cross-Ratio आर इनवेरिएंट ये वाला कंसेप्ट हम यूज कर रहे हैं। तो देखिए अब इस Cross-Ratio को हम कैसे ओपन करते हैं, तो देखिए ये कोई नया क्वेश्चन नहीं है, ये आपको मैं बता चुका हूँ। देखिए W माइनस डब्ल्यू वन और फिर यहाँ पर देखिए W one minus W two W two minus W three और W three minus W. और राइट साइड में भी देखिए हम ऐसे ही सोल्व करेंगे, जेड माइनस जेड वन और फिर Z one minus Z two, Z two minus Z three और जेड थ्री माइनस जेड। तो देखिए यहाँ पर हमने Cross-Ratio की डेफिनेशन को यूज किया है और Cross-Ratio की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इसको तो ऐसे लिखा है और इसको ऐसे लिखा है। तो देखिए अगर आपको Cross-Ratio की डेफिनेशन में प्रॉब्लम है, वज्रानुपात क्या होते हैं, तो देखिए ये तो मैं बहुत पहले बता चुका हूँ, आप पिछले वीडियोस देखें और वहाँ पर देखिए वज्रानुपात की डेफिनेशन को मैंने बेहद अच्छे तरीके से समझाया है, तो कहीं कोई प्रॉब्लम हो तो आप वो वीडियो देख सकते हो। अब देखिए यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं और इसको सोल्व करते हैं। तो जैसे हम इसे सोल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, W equal A Z plus B upon C Z plus D, इस तरह की फॉर्म हमें मिलेगी, इस रूप का रूपांतरण हमें मिलेगा और यही होगा रिक्वायर्ड Bilinear Transformation जो हमें फाइंड करना था। तो देखिए इसको हम सोल्व कर लेते हैं, हमें यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है W माइनस डब्ल्यू वन, तो देखिए क्या है वन आयोटा और माइनस वन, तो यहाँ वैल्यू पुट कर देते हैं वन और देखिए यहाँ पर W two minus W three, तो देखिए two minus three iota plus one हो जाएगा, यहाँ W माइनस डब्ल्यू वन और डब्ल्यू वन की वैल्यू कितनी थी वन, और देखिए यहाँ डिनोमिनेटर में क्या है one minus two, W one minus W two, तो वन माइनस आयोटा यहाँ हो जाएगा, और देखिए W three minus W minus one minus W. Right side में देखिए Z minus Z one, Z one कितना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन टू है, तो ये लीजिए टू, और यहाँ पर देखिए Z two minus Z three, तो Z two minus Z three कितना हो जाएगा आयोटा प्लस टू। तो देखिए सिंपली यहाँ वैल्यू पुट कर रहे हैं और Z one minus Z two, Z one minus Z two that is two minus iota, कितना हो जाएगा यहाँ टू माइनस आयोटा, और देखिए जेड थ्री माइनस जेड और जेड थ्री माइनस जेड, तो यहाँ माइनस टू माइनस जेड हो जाएगा, जेड थ्री की वैल्यू कितनी है यहाँ पर माइनस टू। तो देखिए हमने वैल्यू पुट की है, अब इसे केवल सोल्व करना है, सोल्व करने पे हमें रिक्वायर्ड Bilinear Transformation जो भी है, जो भी हमें फाइंड करना था वो मिल जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है और इंपॉर्टेंट भी, देखिए छोटा सा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना। इस तरह की कंडीशन दे दी जाए तो Cross-Ratio Invariant होता है, वज्रानुपात निश्चल होता है, ये कंडीशन अप्लाई करनी है और इस कंडीशन के आधार पर आपको सीधे क्या मिल जाएगा, Bilinear Transformation. अब देखिए यहाँ पर हम एक किस तरह से सोल्व करें, तो देखिए यहाँ w माइनस वन अपॉन यहाँ देखिए w प्लस वन, माइनस हम कॉमन ले रहे हैं।
और ऊपर क्या है देखिए आयोटा प्लस वन, यहाँ वन माइनस आयोटा है तो ये क्या हो जाएगा आयोटा माइनस वन। और राइट साइड में देखिए यहाँ पर राइट साइड में z minus two variable term हम एक तरफ कर लेते हैं तो z plus two, और यहाँ पर ऊपर क्या है देखिए आयोटा प्लस टू, और यहाँ जो माइनस कॉमन लिया वो इसके साथ हम बैलेंस कर देंगे, यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे तो देखिए आयोटा माइनस टू हमें मिल जाएगा। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हम जो भी टर्म्स हैं हमने सेपरेट की है और अब इसको हम कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेट करने के बाद देखिए हमें जो भी रिजल्ट मिलेगा वही होगा रिक्वायर्ड Bilinear Transformation. तो चलो हम उसको सोल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ w minus one upon w plus one equal, देखिए z minus two upon z plus two. और देखिए इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, जनरल फॉर्म है, वो किस तरह से होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। Bilinear Transformation का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है A Z plus B upon C Z plus D, तो उस रूप में हम ला देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया है और इस तरह की टर्म हमें मिली है, ठीक है। अब इसको आगे हम सोल्व करें, w minus one upon w plus one equal, अब देखिए इसको सोल्व करने से पहले हम यहाँ पर राइट साइड में कैलकुलेशन करेंगे। यहाँ पर देखिए ऊपर और नीचे यहाँ दोनों तरफ हम क्या है स्टैंडर्ड फॉर्म बनाएंगे, ठीक है। और एक कॉम्प्लेक्स नंबर का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, एक्स प्लस आयोटा वाई। तो चलो हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए आयोटा को आयोटा से किया तो minus one minus iota plus two iota minus two, और डिनोमिनेटर में क्या मिलेगा यहाँ पर minus one plus iota minus two iota minus two. चलो इसको और हम कैलकुलेट कर लेते हैं, z minus two upon z plus two, और यहाँ पर देखिए रियल पार्ट तो है माइनस थ्री और इमेजनरी पार्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर प्लस आयोटा, और डिनोमिनेटर में भी देखिए माइनस थ्री और इमेजनरी हो जाएगा यहाँ पर माइनस आयोटा। अब देखिए यहाँ पर हम रेशियो रूल अप्लाई करेंगे, योगांतरानुपात का नियम। तो देखिए वो मैं पहले बता भी चुका हूँ हम किस तरह से देखिए इसे सोल्व करेंगे। W minus one numerator में हम डिनोमिनेटर को ऐड करते हैं, है ना, इस तरह से न्यूमरेटर में हम डिनोमिनेटर को ऐड करते हैं और न्यूमरेटर से ही डिनोमिनेटर को सब्ट्रैक्ट करते हैं दोनों तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अंश में हर को जोड़ते हैं और अंश में से ही हर को घटाकर उसका रेशो ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर w minus one में हम w plus one को ऐड करेंगे और w minus sorry w plus one को हम सब्ट्रैक्ट भी करेंगे, ठीक है। हालांकि बता चुका हूँ, देखिए योगांतरानुपात का नियम आप अच्छे तरीके से समझते हैं और कई बार शायद आपने यूज किया है। तो देखिए यहाँ पर जेड माइनस टू और माइनस थ्री प्लस आयोटा, इसमें हम किसको ऐड करेंगे, डिनोमिनेटर को। डिनोमिनेटर क्या है यहाँ पर, जेड प्लस टू और minus three minus iota divide by, और देखिए जेड माइनस टू यहाँ न्यूमरेटर में क्या है, ये रहा, और इसमें से हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे डिनोमिनेटर को। तो डिनोमिनेटर में है यहाँ पर जेड प्लस टू और माइनस थ्री माइनस आयोटा, ये लीजिए। तो देखिए इसको हमने सोल्व कर लिया है और यहाँ पर देखिए कौन सी प्रॉपर्टी हमने यूज की है, देखिए ए अपॉन बी इक्वल, यहाँ लिख देता हूँ देखिए, हालांकि ये मैं बता चुका हूँ आपको, है ना, पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ इस प्रॉपर्टी को। A upon B equal C upon D, तो क्या होगा देखिए यहाँ पर A plus B upon A minus B, और यही प्रोसेस हम राइट साइड में भी ले लेते हैं। देखिए C plus D upon C minus D, ठीक है, ये एक रेशो रूल है, योगांतरानुपात का नियम। और अब देखिए इसको हम आगे सोल्व करते हैं और देखिए सोल्व करने पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर देखिए वन से वन कैंसिल, टू डब्ल्यू, और यहाँ पर देखिए डब्ल्यू से डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ मिलेगा हमें माइनस टू। और देखिए राइट साइड को हम सोल्व कर लेते हैं तो फाइनल रिजल्ट आने वाला है। यहाँ पर देखिए माइनस थ्री जेड, एक तो हम देखिए यहाँ पर इसकी जो स्टैंडर्ड फॉर्म होती है Bilinear Transformation की किस तरह से होती है, देखिए A Z plus B upon C Z plus D. तो देखिए यहाँ पर जेड हम कॉमन ले लेते हैं, हमें यहाँ पर इस रूप का रिजल्ट लाना है, W equal A Z plus B upon C Z plus D इस फॉर्म में लाना है। तो देखिए यहाँ पर जेड हम सीधे कॉमन ले लेते हैं, तो देखिए जेड कॉमन लेंगे तो यहाँ माइनस थ्री प्लस आयोटा हमें मिलेगा, यहाँ मिलेगा देखिए माइनस थ्री माइनस आयोटा। अब बात करते हैं हम कांस्टेंट टर्म की। तो देखिए कांस्टेंट टर्म क्या होगी, यहाँ पर माइनस टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे इससे, तो यहाँ पर देखिए प्लस का सिक्स और माइनस टू आयोटा, और यहाँ पर देखिए कांस्टेंट टर्म हमें क्या मिलेगी, माइनस सिक्स और माइनस टू आयोटा। और डिनोमिनेटर में देखिए यहाँ पर जेड अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ देखिए फर्स्ट टर्म से माइनस थ्री प्लस आयोटा और सेकंड टर्म से हमें क्या मिलेगी, सेकंड टर्म से हमें मिलेगी यहाँ पर देखिए अगर हम जेड कॉमन ले लेते हैं तो माइनस के साथ ये तो प्लस थ्री प्लस आयोटा। और रही बात कांस्टेंट टर्म की, तो कांस्टेंट टर्म हो जाएगी यहाँ सिक्स माइनस टू आयोटा और ये माइनस टू मल्टीप्लाई होगा तो प्लस सिक्स और प्लस यहाँ पर है देखिए कांस्टेंट टर्म किस तरह से होगी, माइनस टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए minus two into minus three clear, और माइनस टू और minus iota that is plus two iota. तो देखिए सिंपल हमने इसको सिंप्लीफाई किया है, इस तरह से हमें मिला है। और यहाँ लेफ्ट साइड में देखिए माइनस डब्ल्यू इक्वल, तो देखिए कैलकुलेशन तो करनी ही पड़ती है। और यहाँ पर देखिए माइनस थ्री और माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस का सिक्स, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये तो कैंसिल हो रहा है, आयोटा से आयोटा कैंसिल, और यहाँ डिनोमिनेटर में देखिए माइनस थ्री से माइनस थ्री कैंसिल, और जो भी रिमेनिंग टर्म्स हम उसे सोल्व कर लेते हैं तो माइनस सिक्स जेड, और यहाँ पर देखिए ये भी कैंसिल हो रहा है, सिक्स से सिक्स कैंसिल हो रहा है, और माइनस फोर आयोटा हमें मिलेगा। और डिनोमिनेटर में देखिए यहाँ टू आयोटा जेड, और यहाँ पर देखिए टू आयोटा से टू आयोटा कैंसिल हो चुका है, और सिक्स और सिक्स कितना होता है ट्वेल्व। तो देखिए इस तरह का रिलेशन हमें मिला है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए राइट साइड को हम सोल्व करेंगे, और राइट साइड में देखिए कॉमन हमें मिल रहा है टू, तो अगर हम टू कॉमन ले लेते हैं तो देखिए minus three z minus two iota divide by iota z plus six, और दोनों तरफ हम माइनस से मल्टीप्लाई करें तो W equal three z plus two iota upon iota z plus six. और देखिए यही रिक्वायर्ड Bilinear Transformation है, जो कि अभिष्ट द्विरेखिक रूपांतरण है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हम एक Bilinear Transformation को फाइंड कर सकते हैं। और इसमें हमने कौन सा कंसेप्ट यूज किया है, देखिए यहाँ पर हमने ये वाला कंसेप्ट यूज किया है, Cross ratio are invariant under the bilinear transformation. एक द्विरेखिक रूपांतरण के अंतर्गत जो वज्रानुपात होता है वो क्या होता है, निश्चर होता है। और इस कंसेप्ट के आधार पर आप यहाँ पर द्विरेखिक रूपांतरण को आसानी से ज्ञात कर सकते हो। लेकिन हमें तीन पॉइंट जेड प्लेन के और तीन पॉइंट हमें डब्ल्यू प्लेन के दिए जाने चाहिए। और यहाँ पर देखिए ऐसे हमें पॉइंट्स दे रखे हैं, तो उसके बेसिस पर हमने आसानी से क्या किया है, यहाँ पर Bilinear Transformation को फाइंड कर लिया है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने आज इस वीडियो में देखिए तीन अच्छे एग्जाम्पल्स हमने सोल्व किए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। और देखिए आज के इस वीडियो में हम इतना ही देखेंगे, और देखिए नेक्स्ट वीडियो में हम और भी एग्जाम्पल हम देखेंगे। और यहाँ पर देखिए आपकी इस एक्सरसाइज में टोटल यहाँ पर देखिए कितने एग्जाम्पल हैं मैं आपको बता देता हूँ। टोटल यहाँ पर देखिए ट्वेल्व एग्जाम्पल हैं, ठीक है। लेकिन देखिए ट्वेल्व में से कम से कम मैं आपको आठ एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा और बचे हुए एग्जाम्पल आप करने का प्रयास कीजिए। जो अच्छे एग्जाम्पल हैं, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा और जो बचे हुए एग्जाम्पल हैं वो आप सोल्व कीजिए। और उनमें भी यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो देखिए कमेंट्स बॉक्स में मुझे कमेंट्स करके आप बताना, ताकि उन प्रॉब्लम्स को भी हम नेक्स्ट वीडियो में हम सोल्व कर सकें। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही और नेक्स्ट वीडियो में हम और भी एग्जाम्पल सोल्व करेंगे। Thank you so much.